Pakistan के पूर्व राष्ट्रपति pervez musharraf का लंबी बीमारी के बाद निधन हो गया। वो दुबई के एक अस्पताल में भर्ती थे। उन्होंने उन्यासी साल की उम्र में अंतिम सांसें ली। मुशर्रफ गंभीर बीमारी से जूझ रहे थे और दुबई में उनका इलाज चल रहा था। फिलहाल उनका निधन हो गया। आइए pervez musharraf के बारे में आपको बताते हैं उनके जीवन से जुड़ी कुछ दिलचस्प बातें। pervez musharraf का जन्म दिल्ली के दरियागंज में हुआ था। ये सुनकर आप हैरान रह जाएंगे, लेकिन वाकई में pervez musharraf का जन्म भारत में हुआ था। भारत के विभाजन के बाद उनका परिवार कराची में जाकर बस गया। बाद में वो पाकिस्तान के राष्ट्रपति बने, सेना प्रमुख बने। उन्नीस सौ निन्यानवे में नवाज शरीफ की लोकतांत्रिक सरकार का तख्ता पलटकर पाकिस्तान की बागडोर भी उन्होंने संभाली थी। बीस जून दो हज़ार एक से अठारह अगस्त दो हज़ार आठ तक पाकिस्तान के वो राष्ट्रपति रहे। दो हज़ार एक में वापस उसी घर में गए थे मुशर्रफ, जो कि दिल्ली में जहां उनका जन्म हुआ था। पुरानी दिल्ली के जिस घर में मुशर्रफ का जन्म हुआ था वो अब काफी पुराना हो चुका है, कमजोर हो चुका है। हालांकि उस आलीशान घर को देखकर इस बात का अंदाजा अब भी लगाया जा सकता था कि मुशर्रफ उन दिनों पुरानी दिल्ली के जाने माने परिवार से ताल्लुक रखते थे, यानी आर्थिक रूप से मजबूत था उनका परिवार। अब उस हवेली नुमा घर में आठ परिवार रहते हैं। साल दो हज़ार एक में भारत के दौरे के दौरान मुशर्रफ पुरानी दिल्ली के उस मकान में गए थे जहां उनका बचपन बीता था। विभाजन के बाद मुशर्रफ के परिवार ने पाकिस्तान जाने का फैसला किया और पुरानी दिल्ली के उस घर को छोड़कर सब लोग पाकिस्तान चले गए। उस समय मुशर्रफ मात्र चार साल के थे। दो हज़ार एक के समय जो लोग उस घर में रहते थे उनमें से अधिकतर को तो इस बात की जानकारी भी नहीं थी कि उसका असली मालिक कौन है, यानी जिस घर में वो रह रहे हैं वो pervez musharraf का घर है। घर के असली कागजातों पर सारी जानकारियां उर्दू में लिखी हुई थी, जिन पर मुशर्रफ के पिता का नाम अंग्रेजी में हस्ताक्षर के साथ था। आश्चर्य की बात यह है कि अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय के संस्थापक और अल्पसंख्यक समुदाय के नेता सर सैयद अहमद मुशर्रफ के पड़ोस वाले मकान में ही रहते थे। मुशर्रफ के पुराने घर के आसपास के इलाके बहुत ज्यादा पॉश उस वक्त थे और फिलहाल अभी पुरानी दिल्ली का वो इलाका है, तो जैसे पुरानी दिल्ली के सकरे इलाके होते हैं इस वक्त वैसा ही है वो। pervez musharraf ने भारत को जितने जख्म दिए हैं इस लिहाज से भी वो याद किए जाएंगे। अप्रैल से जून उन्नीस सौ निन्यानवे तक भारत और पाकिस्तान के बीच Kargil का युद्ध हुआ था और उस वक्त ही pervez musharraf सुर्खियों में आए थे, क्योंकि उस दौरान मुशर्रफ ही पाकिस्तान के सेना प्रमुख थे। सेना अध्यक्ष रहते हुए उन्होंने भारत को कई ऐसे जख्म दिए जिसे कभी भुलाया नहीं जा सकता। पूर्व प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी ने पाकिस्तान के साथ संबंध सुधारते हुए रिश्तों को नए आयाम तक पहुंचाया, लेकिन उनकी ये पहल लंबे समय तक कायम नहीं रह पाई। कहा यह भी जाता है कि pervez musharraf ने भी अटल बिहारी वाजपेयी का साथ नहीं दिया था।
Kargil का युद्ध जिसमें हमने कई जवान खोए थे, उस समय से pervez musharraf को पाकिस्तान के संदर्भ में याद किया जाता रहा है। general pervez musharraf उन्नीस सौ इकसठ में पाकिस्तानी सेना में शामिल हुए थे और वो एक शानदार खिलाड़ी भी थे। उन्नीस सौ पैंसठ में उन्होंने अपने जीवन का पहला युद्ध भारत के खिलाफ ही लड़ा था और इसके लिए उन्हें पाकिस्तान सरकार द्वारा वीरता का पुरस्कार दिया गया था। उनके नेतृत्व में उन्नीस सौ इकहत्तर में हुए दूसरे भारत पाकिस्तान युद्ध में पाकिस्तान को हार का मुंह देखना पड़ा था। उन्नीस सौ निन्यानवे में Kargil युद्ध के दौरान भी पाकिस्तान को पूरी दुनिया के सामने शर्मिंदा होना पड़ा था और उस वक्त सेना प्रमुख थे pervez musharraf. अक्टूबर उन्नीस सौ अंठानवे में musharraf को जनरल का ओहदा मिला और वो सैन्य प्रमुख बन गए। उन्नीस सौ निन्यानवे में उन्होंने बिना खून बहाए तत्कालीन प्रधानमंत्री नवाज शरीफ को पद से हटा दिया और सत्ता की बागडोर खुद अपने हाथों में ले ली। इसके बाद दो हज़ार दो में पाकिस्तान में आम चुनाव हुए जिसमें कि वो बहुमत से जीते, यानी लगातार सत्ता के इर्द गिर्द ही वो घूमते रहे और अंत में सत्ता पर काबिज हो गए। वैसे पाकिस्तान के संदर्भ में कहा जाता है कि वहां सेना ही शासन है और शासन ही सेना है। वो सेना प्रमुख भी थे और उसके बाद सरकार भी बना ली उन्होंने। ग्यारह अगस्त उन्नीस सौ तिरालीस में नई दिल्ली में पैदा हुए musharraf का परिवार भारत विभाजन के समय पाकिस्तान में बसा था, जैसा कि हमने आपको बताया। musharraf के पिता राजनयिक थे। उनकी शुरुआती पढ़ाई पाकिस्तान के कराची से हुई थी। इसके बाद पाकिस्तान लौटने पर musharraf ने फोरमैन क्रिश्चियन कॉलेज लाहौर में दाखिला लिया, लेकिन ऐसा लगता रहा कि musharraf को सिर्फ जंग पसंद थी, क्योंकि उन्होंने पढ़ाई इसी के इर्द गिर्द की और उसके बाद छोड़ दी। इसके बाद उन्होंने Pakistan military college Kakul Abbottabad, command and staff college Quetta Balochistan, national defence university Islamabad और royal college of defence studies London में पढ़ाई की। यानी युद्ध, लड़ाई और सेना के ही इर्द गिर्द pervez musharraf घूमते दिखाई पड़े अपनी शिक्षा दीक्षा में भी। उन्नीस सौ चौंसठ में सेना में वो शामिल हुए थे। आर्मी कमांड और स्टाफ कॉलेज में स्नातक की उपाधि उन्होंने प्राप्त की और लंदन में royal college of defence studies में उन्होंने पढ़ाई की। pervez musharraf ने स्टाफ कॉलेज और नेशनल डिफेंस कॉलेज के युद्ध विंग में भी पढ़ाया भी और वहां पर दूसरे छात्रों को संबोधित भी किया। फिलहाल pervez musharraf का निधन हो गया है और pervez musharraf भारत में Kargil युद्ध के लिए भी याद किए जाएंगे।
डाउनलोड करें Amar Ujala ऐप और पाएं खबरें लगातार।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।